हेलो, नमस्कार my dear students, my dear friends. आज की ये जो वीडियो है इसमें आप सभी को बताऊंगा कि हमें पढ़ाई किस प्रकार करनी चाहिए। पढ़ाई हमें सीखने के लिए करनी चाहिए या परसेंटेज बनाने के लिए करनी चाहिए। देखिए, इसी पर जो है एक वीडियो हमारे भारतीय शेर, जिन्हें हम अमन सर कहते हैं, उन्होंने भी बनाई थी। उन्होंने बहुत अच्छी बात कही थी, मुझे बहुत अच्छी लगी। परंतु मैं आपको कुछ मेरा जो नज़रिया है, मेरा जो सोच है, उसके हिसाब से भी आपको बताना चाहता हूँ कि आपको किस प्रकार से पढ़ाई करना चाहते हो। अगर आपको ये पसंद आए तो ही करना है इस प्रकार से पढ़ाई, वरना मैं आपको कोई फोकस नहीं करता हूँ कि आप इसी तरह से पढ़ाई करें। आप चाहे तो वो तरीका फॉलो कर सकते हो, आप चाहे तो ये तरीका भी फॉलो कर सकते हो। अब देखिए, पढ़ाई पढ़ाई करना यानी कि कुछ सीखना, यानी लर्निंग करना। अगर हम परसेंटेज बनाने बना करके चलेंगे, चलिए एक तरफ वो सोच कर चलते हैं कि मान लीजिए एक स्टूडेंट हूँ, मान लीजिए मैं खुद एक स्टूडेंट हूँ। अगर मैं परसेंटेज के हिसाब से चलूँगा, 95 मेरा लक्ष्य बना लिया मैंने, मान लीजिए 98 बना लिया है ना, 98 समझ लेते हैं, 95 रख लेते, तो कुछ भी रख लेते हैं, तो मेरा फोकस कहाँ जाएगा? एक फोकस वहाँ पर भी जाएगा 98 पर और 95 पर। अगर एग्ज़ाम में कम मार्क्स आ गए, कम, तो मैं एक तो क्या हो जाऊँगा, मैं डीमोटिवेट हो जाऊँगा। पहला सबसे बड़ा जो हमें नुकसान होगा वो ये होगा कि अगर हमारे परसेंटेज कम आ गए, बाकी आपकी थिंकिंग जो है वो नेगेटिव नहीं होनी चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए, परंतु एक बात ये भी है, आपकी मेहनत इतनी होनी चाहिए तो आपको अगर परसेंटेज के हिसाब से भी चलते हो तो गलत बात नहीं है। मैं ये नहीं कहता कि हमको लक्ष्य लेकर नहीं चलना चाहिए। अब देखिए, परसेंटेज लेकर हम चलेंगे तो एक जो हमारा फोकस रहेगा वहाँ पर रहेगा कि भाई हमें अपने 98, 95 अपने जो लक्ष्य निर्धारित किया है हमें उतने ही मार्क्स लाना है यार। कहाँ पर रहेगा? वहाँ पर रहेगा हमारा ध्यान, हमारा ध्यान पढ़ाई से भटकेगा। और अगर हम इसी बात को अगर इस जगह रखें कि नहीं मुझे सिर्फ सीखने के लिए पढ़ना है, मुझे परसेंटेज से कोई मतलब नहीं, तो मैं क्या करूँगा, सिर्फ और सिर्फ कुछ नया सीखने के लिए ही पढ़ाई करूँगा कि नहीं यार आज भी कुछ नया सीखना है, कुछ ना कुछ नया सीखना है। आज स्कूल में आए तो यार कुछ ना कुछ नया तो सीख के ही चलेंगे, है ना, ये सोच करके हम पढ़ाई करेंगे तो क्या होगा, हमारा ध्यान ज़्यादा लगेगा और भटकेगा नहीं। मेरी सोच ये है कि मैंने खुद ये ऐसा जो है अनुभव किया है, ठीक है। अब उसके बाद अगर हम बात करें कि एक स्टूडेंट ऐसा है जो कि 99% ले आता है और एक स्टूडेंट ऐसा है जो कि 75% लेकर आके आता है। इन दोनों की कहानी बताता हूँ मैं। वो दोनों क्या गए, एक जॉब में गए, प्राइवेट जॉब में। अब वो जो बच्चा था 99 वाला, वो क्या करता है कि सिर्फ और सिर्फ अपनी टीचर की बात मानता है, टीचर जो कहता है वो करता है। तो क्या गया, इंटरव्यू में गया। इंटरव्यू में उनसे एक सवाल पूछा कि भाई तुम हमारे कंपनी के ये बन रहे हो, कुछ भी बन रहे हो, मान लीजिए सीईओ बन रहे हो, सीए बन रहे हो या कुछ भी बन रहे हो, तो अगर हमारी कंपनी कुछ समय बाद इस मोड़ पर आ गई तो आप क्या एक्शन लोगे? तो उसने जवाब दिया कि सर अभी मैं कुछ नहीं बता सकता यार, अभी जो मेरे टीचर से पूछूंगा तो बता दूंगा आपको कि क्या करूँगा। और उसी जगह जो 75% वाला जो एक स्टूडेंट था वो उसी के हिसाब से चलता था, तो उसने उसकी सूझबूझ के तौर पर उसने जवाब दे दिया कि भाई मैं ये करूँगा। तो देखिए, हमें किसी की बात में नहीं आना है, ना तो किसी यूट्यूबर ना किसी टीचर, सिर्फ अपने अनुभव के तौर पर हमें पढ़ाई करना चाहिए, चाहे आप सीखने के लिए करो चाहे आप परसेंटेज के लिए करो। देखिए, परसेंटेज वो होता है जो हमारे सीखना है, मतलब हमने कितना सीखा है वो। तो यार हम पहले से कैसे डिसाइड कर लेंगे कि हम इतना सीख जाएंगे? आप सीखते तो जाओ, उसके बाद परसेंटेज देख लेना कि हाँ भाई कितने परसेंटेज आए हैं, है कि नहीं। हम पहले ही ये सोच करके चलेंगे कि नहीं मैं तो इतना बना लूँगा, तो क्या ये पॉसिबल है? नहीं, हो भी सकता है पॉसिबल, परंतु तो आपको दिन रात एक करने पड़ेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे शेयर कर दे, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर ले यार। अगर पसंद नहीं आई तो इसे डिसलाइक ज़रूर करके जाइए। बाकी धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।